हेलो स्टूडेंट्स वेलकम बैक तो माइ यूटूब चैनल बरूट इंग्लिज हब दिस इस रजनी तो स्टूडेंट्स आज की इस लेक्चर में हम करने बाले है इडियम्स एंड फ्रेजिज जो आपके बीए के एक्जाम में है एक्जाम किसी भी एक्जाम में लगा लीजिए जितने भी कॉंप्टेटिव एक्जाम होते है सभी इडियम्स एंड फ्रेजिज पूछे जाते है तो आज हम लैटर ए से सुरू होने बाले सभी इडियम्स एंड फ्रेजिज को यहां पर डिसकस करेंगे तो चलिए यहां पर है a bad penny, तो a bad penny, देखे पैनी क्या होता है, हर चीज हमें क्या करनी है, समझ कर चलनी है, अगर आप समझ कर करते हो, तो कभी भी ये आप भूल नहीं पाऊंगे, तो देखे सबसे पहले है a bad penny, a bad penny, पैनी क्या है देखे एक pound होता है, जो इंगलेंड में क्या होता है, pound होता है, pound का सोवा हिस्सा होता है, a bad penny, a bad penny, an unpleasant or unwanted person, तो देखे एक ऐसा अब देखे सो जो होती है सोवा हिस्सा है जो एक पाउंड का तो यह क्या है इसकी कोई importance है नहीं है तो इसलिए इसको कुछ खास value नहीं माने जाती है और इसको यह माना जाता है कि इसके लिए bad sense में इसको use किया जाता है पैनी को a bad penny and unpleasant or unwanted person एक ऐसा व्यक्ति जो क्या होता है unpleasant होता है unpleasant क्या होता है एसको हम बोलते है unpleasant unwanted person जिसको हम चाहते नहीं कि यह व्यक्ति हमारी लाइफ में आए तो वो क्या होता है unwanted person who appears at inconvenient time तो देखे a dime's worth क्या होता है a dime's worth an insignificant amount यानि कि इतनी amount जो हमारे लिए insignificant है यानि जिसका कोई महत्तम नहीं है सिर्फ इतनी मात्रा में यानि बहुत ही कम मात्रा में कोई चीज होती है जब उसको बोलते है a dime's worth कि इसकी तो कोई value ही नहीं है इससे कोई अंतर ही नहीं पड़ता और यहां पर किस sense में यूज किया जाता है जो कोई difference शो नहीं करती difference शो नहीं होता जिससे ऐसी चीज difference शो नहीं होता यानि कोई difference नहीं होता अगर माली जिए हम दो व्यक्तियों क्या करते हैं उनका comparison करते हैं किसी दो व्यक्तियों का जब हम comparison करते हैं और वो दोनों ही same value के हो थोड़ा बहुत मामुली सा अंतर हो तो वहां पर हम क्या यूज करते हैं a dime's worth यानि कि इसका कोई महत तभी नहीं है इन दोनों में बिलकुल भी अंतर नहीं है नहीं के बराबर अंतर है तो उसको बोलते हैं a dime's worth a man of action अब देखे कोई व्यक्ति है जो एक्षन लेता है जल्दी से a person inclined to act first rather than think or discuss them देखे एक ऐसा व्यक्ति जो क्या करता है एक्षन लेना ज्यादा अच्छा समस्ता है यानि time पर क्या करता है वो माली जी उसको किसी व्यक्ति को कोई काम मिला वो दूसरों से उसके लिए idea नहीं लेगा नहीं वो किसी से discuss करेगा किसी से बलकि क्या करेगा वो खुद से ही उ उसको बोलते हैं a man of accent a man या फिर a woman कुछ भी आ जाए a man a woman of few words a man of few words यानि क्या हुआ जिसके पास ज्यादा वर्ड नहीं होते तो उसको हम क्या बोलेंगे who doesn't speak much a person who doesn't speak much एक ऐसा अभ्यक्ति जो ज्यादा नहीं बोलता क्योंकि उसके पास कितने वर्ड है बहुत कम वर्ड है पैनी सेवड इस ए पैनी अरंट या गेंट अब देखिए क्या है एक पैनी को जब हम सेव करते हैं वो पैनी जो हम क्या कर लेते हैं उसको हम कमा लेते है या फिर उसको हम बचा लेते हैं इसका मतलब क्या हुआ हम पैनी पैनी करके यानि की छोटी छोटी मात्रा में क्या होता है पैनी अभी मैंने बताया इनको जब हम क्या करते हैं कहते हैं बोंद बोंद से सागर भरता है तो बैसे ही अगर पैनी पैनी को जोड़ा जाए पैसो related it is wise to save money कि ये बुद्धि मता भरा काम है कि हम क्या करें मनी को सेव करें simple है बिल्कुल ये a roof over your head अब किसी के सर पर क्या होती है छत होना क्या बोलते है उसको a place to lay याले जीने के लिए कोई जगा मिल जाना स्थान मिल जाना अपना जीवन्यापन करने के लिए उसको हम बोलते है a roof over your head क्योंकि क्या होगा over your head में हमारे जो सिर के ओपर क्या हो एक roof हो एक चत हो यानि रहने की जगा के लिए इसका यूज किया जाता है ये देखिए सभी ऐसे mediums है जो किसी ना किसी एक्जाम में आए है उनका ये collection है जो मैं यहां पर आपको आज करवा रही हूँ और सभी है तर्पोर्टर ने शत्रूल गैपर होता है बोच्ट कर रहे है यानि देख रहे है और गैण जब हम किसी चीज को लगातार दीखते रहते हैं और वो क्या करता है वो पोट उसमें जो भी समान है वो उबलने में समय लेता है कभी नहीं उबलता किसी पोट के अंदर का जो समान है कभी भी वो उबलता नहीं और उस पर हम बोच करते रहते हैं यानि उस चीज को हम देखते रहते हैं यानि एक पोट पर एक पतिले पर या फिर एक बर्तन पर हम क्या करते हैं अपनी नजर गडाकर रखते हैं उस चीज पर कि कभी यह चीज उबलेगी और कभी यह पकेगी और इसको कभ हम खाएंगे तो डाइरेक्ट यहां से मीनिंग नि जब कोई व्यक्ति anxiously क्या करता है for something वेट करता है किसी चीज के लिए बड़े excitement के साथ जब व्यक्ति किसी चीज के लिए वेट कर रहा हो but things appears to go more slowly पर वो चीज होने में या फिर आने में हमारे पास बहुत ज़्यादा समय ले रही है बहुत slowly हमारे पास आ रही है तो उसको हम क्या बोलते है अबोच्ट पोर्ट never boils यानि हम उस पर निगा गड़ा कर बैठे है किसी पोर्ट के उपर पर उसमें पड़ा हुआ समान नहीं रहा है ताइम ले रहा है यह ज़्यादा यह आ चुका है अग्जाम में यह भी a whole new ball game अब देखिए whole new ball game एक नई नई पूरी के पूरी एक नई बाल गेम यानि एक नया कुछ है यहां पर simple देखिए क्या होते है फ्रेज और एडियम simple होते है बिलकुल इनके meaning ही हमें समझने होते है और उससे ही sentence का या फिर उस बाक्य का अर्थ हमारा निकल कर आ जाता है उनका meaning निकलाता है तो यहां पर देखिए whole mean पूरी की पूरी new ball game एक नई बाल की गेम है जो a completely different situation अब हमें एक नई नई क्या मिल गई बाल मिल गई और गेम में हमने उसको यूज कर लि या यानि पहले क्या थे पुरानी थी और अब बिल्कुल नई situation आ चुके है नई क्या मिल चुकी है बाल मिल चुकी है completely different situation यानि पूरी तरह से अलग situation में एंटर करना यानि कि अलग ही स्थीती में हम जब कदम रखते हैं उसको बोलते हैं a whole new ball game एक नई गेम मिल जाना अब suspicion ये भी आ चुका है exam में अबब क्या होता है उपर suspicion mean suspect करना किसी पर संका करना किसी पर संदे करना तो यहाँ पर क्या है देखे अबब suspicion क्या हुआ संदे से उपर यानि हम किसी व्यक्ति पर संदे कर ही नहीं सकते वो उससे भी उपर है a completely honest person एक पूरी तरह से क्या होगा यानि कि क्या होगा एक इतना honest person होगा इतना इमांदर व्यक्ति होगा कि हम उस पर संदे कर ही नहीं सकते तो ऐसे व्यक्ति के लिए हम क्या यूज़ करते है अबब suspicion यानि संदे से भी उपर है उस पर संदे करना असान काम नहीं है या फिर नहीं किया जा सकता अब देखिए अब अब दा साल्ट अब साल्ट क्या होता है नमक होता है जो नमक से भी उपर के लोग अब देखिए क्या होता है हमें जीवनी आपन करने के लिए क्या चाहिए एक नमक कहते है ना नमक चाहिए खाना चाहिए और मकान चाहिए तो यहाँ पर क्या है अब अब स्टेंडर्ड ही कैसा है नमक से भी उपर का है उसका स्टेंडर्ड तो उसे तो अच्छे अच्छी चीजे मिलती है तो यहां से आप डायरेक्ट उठाए लिंक करना है हमें सिर्फ यहां पर वैसे तो यह पता नहीं इडियम्स और फ्रेजीज कहां कहां से किस इंगलिस लिट्रेचर के वर्क से निकल कर आते है अब देखे यहां पर क्या है इंगलिस वर्क से जो निकल कर आते हैं उन्हें को हम लिंक करकर पढ़ रही है वास्तमेन का मीनिंग ही नहीं होता यह पर हमें सिर्फ लिंक करना है और बहुत ज़्यादा वो क्या है ओनर रखता है सम्मानित बेखती है ओनर या फिर ओनर कोई भी स्पेलिंग लगा लीजिए दोनों ही correct होगी अब देखिए Achilles heel Achilles heel most important है ये Achilles heel क्या होता है a weak point अब आपको कैसे याद रखना है देखिए heel है जो heel क्या होती है किसी भी sandal की heel होती है हमें यहाँ से याद रखना है किसी भी sandal की heel अब वो क्या है अगर वो टोट जाए तो हम डगमगा के गिर सकते है यानि ये क्या है जब हम sandal डाल कर चलते है heel डाल कर चलते है तो ये क्या होता है एक weak point होता है यानि कभी भी वह तूट सकती है और इसका क्या होगा हम पर कोई ना कोई प्रभाव जरूर पड़ेगा तो बीक पॉइंट और फॉल्ट यानि कि ऐसा पॉइंट जो बिल्कुल वीक है हमारी लाइफ का या फिर हमें कोई कमी है इन समबडी किसी भी ब्यक्ति में और किसी भी ब्यक्ति में कोई भी फॉल्ट होना या फिर कोई भी कम जोरी होना वीक्नेस होना उसको हम बोलते है इसको अच्छी तरह से आती है तो जो उसको नहीं हाती वो उस बेक्ति का क्या होगा एकिलस हील होगा यानि एक वीक पॉइंट होगा अब देखें Adam Adam क्या है देखें Bible में वैसे literature की है story की Bible में क्या होता है Adam और Eve होते है जिसकी संतान हम कहे जाते है कि हम Adam और Eve की ही संतान है यह दुनिया पूरी Adam और Eve से ही बनी है तो यहाँ पर क्या है Adam's Ale तो Adam एक बेक्ति बेक्ति मान कर चलना है सिर्फ आपको story में interest लेने के जुरूरत नहीं है तो Adam's Ale Ale क्या होता है देखें पुराने समय में एक beer होती थी beer पीने वाली beer होती है जो वो beer होती थी उसको हम Ale कहते थे पुराने समय में तो Adam's Ale तो वो क्या होगी देखें पुराने समय के यह beer है तो यह क्या है water यह किसके लिए use होता है Adam's Ale water के लिए old-fashioned old-fashioned mean पुराने समय का पुराने fashion का जो water होता है उसको बोलते है Adam's Ale या फिर ऐसा बेक्ति जो क्या है पुरानी प्रणप्राओं में बिलीव करता है पुरानी फैसन का है पुरानी कल्चर में बिलीव करता है उसको बोलेंगी हम Adams एल Next है देख burial to the to the fire add a입니다 आब देखिए जहां पर क्या लगी है fire लगी है आग लगी है वहाँ पर हमने क्या add कर दिया वहाँ पर add कर दिया fuel, fuel क्या होता है इंधन होता है, petrol, diesel कुछ भी लगा लीजे यहाँ पर जिससे क्या होता है add fuel to the fire, fire में अगर हम तेल डाल देंगे fuel क्या हुआ, तेल हुआ कोई भी तो अगर हम आग में तेल डाल देंगे, या कहते हैं आग में घी का काम करना, आग में घी डालना पहले से ही जलते हुए को और ज़्यादा, अब आग में घी डालेंगे तो क्या होगा, और ज़्यादा क्या होगी आग तेज हो जाएगी, बढ़क जाएगी तो वैसे ही यह वही है add fuel to the fire यानि आग में क्या डालना, तेल डालना तो वो और भढ़काने के लिए मालने जी कोई ऐसी स्ट्वेशन टू में के प्रॉब्लम वर्स जब हम क्या करते हैं, किसी प्रॉब्लम में और भी बात चड़ा कर किसी को और ज़्यादा भढ़का देते हैं और वो जो सिच्वेशन होती है वो प्रॉब्लम होती है, और बड़ी हो जाती है और बद्धी बन जाती है, बुरी बन जाती है तो उसको हम बोलते है add fuel to the fire यानि अब देखिए अगेंस्ट दा क्लोक या टाइम यानि टाइम के अगेंस्ट चलना क्लोक के, क्लोक या टाइम कुछ भी आ सकता है, यहाँ पर लिखा हुआ दोनों ही आ चुके है ये to do something as fast as possible यानि क्लोक के अगेंस्ट क्लोक है जो अपने समय पर चलती है माली जी एक बोच है, गड़ी है वो क्या है, वो तो अपने समय पर ही चलेगी और हम क्या करेंगे, उस बोच से भी पहले अगर कोई काम हमें एक घंटे में करना है, हम क्या सोचेंगे कि हम काम क्या से करें, उससे भी पहले कर दे, तो वही situation है यह अगेंस्ट दा क्लोक, टाइम से पहले कुछ करना, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी करने की सोचना to do something as fast as possible यानि कोई चीज, इतनी जल्दी करने की कोशिस करना, जितनी जल्दी हम उसे कर सके, यानि जल्दी से जल्दी निप्टाने की कोशिस करना and try to finish it before a deadline यानि किसी भी deadline से, यानि समय खतम होने से पहले ही किसी चीज को finish करने की उसको निप्टाने की कोशिस करना उसको बोलते है against the cloak cloak के against चलना, यहां से हम इसको link करके चलेंगे all cats are grey in the dark देखें सभी cats कोई भी cat हो, चाहिए वो white है कैसी भी है तो all cats are grey in the dark dark में भी कैसी दिखती है grey ही दिखेगी यानि कि जितनी भी cat होगी अंधेरे में तो वो कैसे ही दिखेगी सभी एक जैसे ही दिखेगी अब यहां पर क्या निकल कराया physical appearance is unimportant क्योंकि हर इंसान क्या है, माल लीजे कोई सुन्दर है, कोई भद्दा है देखने में कोई कुरूप है या फिर क्या होता है तो यहां पर देखी, कहने का क्या अर्थ हुआ, all cats are grey in the dark कि कोई भी बेखती हो वास्ता में अंदर से तो वो कैसा होता है सभी dark मतलब अंधेरे में यानि कि अंदर, हमारे अंदर क्या है यहां से link कर लो आप अंदर क्या है हमारे, अंधेरा ही तो है कोई light थोड़ी ना है अंदर तो यहां पर क्या होगा all cats are grey in the dark यानि darkness में, अंधेरे में तो सभी के सभी एक जैसे ही लगते है यानि कि physical appearance है जो वो क्या है unimportant है, उसको कोई महत्तव नहीं है अब देखिए all hat and no cattle सभी के सभी क्या टोपिया है और कोई भी cattle नहीं है कोई भी मवेसी नहीं है someone who is full of big talk यानि कि क्या होना कोई बैक्ती जब क्या करता है full of big talk बड़ी-बड़ी बाते करता है but lack action और power पर उस बैक्ती में वो power ही नहीं होते या फिर कोई action करने की जो कोसिस करता है वो action उससे हो ही नहीं सकता सिर्फ वो बड़ी-बड़ी बाते करता है यानि बड़ी-बड़ी बाते करना पर करना कुछ भी नहीं है उसको बोलते है all hat and no cattle कि सिर्फ क्या है all hat, hat की बाते करना पर क्या होगा no cattle पर कोई भी उसमें गुण नहीं होगा अब देखी एफिनिटी 4 यह direct आयत है एक्जाम में जो मैंने यहां पर राइट किया है एफिनिटी 4 एफिनिटी क्या होता है अट्रेक्शन होता है किसी चीज के लिए क्या होना उसको बोलते है एफिनिटी 4 यह पता नहीं कितने ही बार एक्जाम में आ चुका है जो भी चीज चमकती है ग्लेटर क्या होता है चमकना इस नोट गोल्ड वो सोना नहीं होती हर चमकती हूँ इसी चीज सोना नहीं होती तो यह कहने का अर्थ है तो यहां क्या निकला appearance is sometimes misleading यानि अगर हम कोई चीज चमक रही है दूर से हमने देखा और हम उसको गोल्ड समझ लेते हैं यानि हमने समझा कि वो सोना है पर वो सोना नहीं होता यानि कि अगर हम किसी के appearance को देखकर माली जी बड़े बड़े YouTube चैनल है हम वहां पर जाकर क्या देखते हैं कितने view जाई है कितने subscriber है पर हम वहां पर यह नहीं देखते कि कौन कितना deeply पढ़ाने की कोशिस आपको कर रहा है तो यहां देखी क्या निकलेगा all that glitters is not good तो next देखी क्या है an arm and a leg अब जिसके पास एक arm है और एक leg है वो तो क्या हुआ धनी ही हुआ अपने जिसके पास एक हाथ है एक पैर है वो अराम से पैसा कमा सकता है यहां से हम link करेंगे a lot of money जिसके पास बहुत सारा पैसा है यानि जिसके पास हाथ पैर है तो उसके पास सारा पैसा है an eye for an eye a tooth for a tooth एक आँख के लिए आँख और एक दात के लिए दात कोई भी आ सकता है दोनों ही आ चुके है एक्जाम में यह यानि कि एक आँख के लिए तो आँख होगी और दात के लिए दात होगा यानि कि punishment should equal the crime कि punishment कैसी हो जैसा crime वैसी ही punishment तो उसके लिए यूज करते है an eye for an eye यानि अगर किसी ने गलत किया है हमारे साथ तो हम भी क्या करेंगे गलत ही करेंगे an eye for an eye any port in a storm storm क्या होता है तुफान होता है पोर्ट क्या होता है पोर्ट होता है बंदरगाह जहां पर क्या किये जाता है जो समुदरी जहाज है वो उतरते है वहीं पर खड़े किये जाते है बंदरगाह पर तो एक port है जो इने storm किसीज में है वो storm में तुफान आ चुका है किसी बंदरगाह पर अब देखे तुफान आया बंदरगाह पर क्या निकला है यहां से forced to accept something कि sport को क्या करना पड़ेगा storm को सहन करना पड़ेगा क्योंकि forcibly क्या किया गया है storm इस बंदरगाह पर आया है forced to accept something in a situation whether you like or not बेसक से इस बंदरगाह को तुफान पसंद हो या ना हो पर उसे इसका सामना करना पड़ेगा मजबूर है यह सामना करने के लिए तो यहां से बनाया कि कोई ब्यक्तिजब मजबूर होता है किसी चीज़ के लिए और वो चाहे या ना चाहे उसे वो करने पड़े तो next करते हैं आपको बिल्कुल tricky way में यहां पर अब बताऊंगी कुछ phrases इनके इलावक कितने मर्ची आ जाई यहां से same तो आपको क्या करना है वो मैं आपको बताऊंगी इन idioms of phrases में अब देखे क्या है यहां पर अनधर नेल नेल क्या होता है एक खील होते हैं इन वन्स कोफिन में किसी व्यक्ति के कोफिन क्या होता है कोफिन होता है ताबुत होता है जो यानि कि क्या होती है कबर बनाई जाती है लकडी की या किसी चीज की जिसमें किसी को डाल कर किसी कबरिस्तान में दफनाया जाता है तो उसको कोफिन बोलते है another nail in one coffin एक और नियल एक और kill क्या करना गाड़ना किसीज में किसी के ताबुत में तो तो वहाँ पर क्या होगा यानि कि और जाधा क्या करते रहना कुछ ना कुछ पहले एक किल गाड़ दी फिर दूसरे गाड़ दी और जाधा गाड़ते ही रहना तो continue रखना यह चीज, तो क्या होगा यहाँ पर series of events, कुछ क्या होगा series of events, बार बार कोई ना कोई event होगा, कोई ना कोई घटना होगी, which lead to downfall or failure, जो किसी इसके तरफ lead करेगी, तो वो किसी के पतन की तरफ या फिर failure क्या होता है, failure होता है, fail हो जाना, यानि हार जाना, हार माल लेना, तो किसी के पतन की तरफ बढ़ना, ऐसे events लगातार, यानि ऐसी घटनाई लगातार घटित होते रहना, जो क्या करेगी अंत में, किसी के पतन का कारण बनेगी, तो हो जाता है तो coffee नहीं ही अपने आप में क्या है एक ऐसा word है जो हमें failure के बारे में या down fall के बारे में बताता है अब यहां देखिए आर्ण to the teeth 어्ड क्या होता है जो हत्यार होते है तू द tar幫 होते है यानि दातों तेक हत्यार रखना यानि दातों के अंदर भी हतियार रखना अब इतने ज़्यादा हतियार होगे कि दातों के अंदर भी रख लिए तो यहां लगा लीजिए लिंक करना है हमें सिर्फ heavily armed with deadly weapons यानि पूरी तरह से क्या करना भरे होना किसीज के साथ हतियारों के साथ पूरी तरह से हतियार बंद होना जैसे कि terrorist होते है अतंकबादी होते है क्या करते है वो हतियार होते है उनके पास बहुत सारे कहीं कहीं वो छुपा कर रखते है पूरी बोड़ी पर अपनी तो उसे के लिए यूज होता है यह वर्ड armed to the teeth यानि दात तक क्या करना हतियारों को रखना armed with deadly weapons deadly weapons विए खतर ना जो भियानक क्यों होते है weapons होते है हतियार होते है उनसे पूरी तरह से लगते होना तो उसको बोलते है on to the teeth next है at a loss for words अब दीखिए loss हो गया किसी का words का words का loss हो गया यानि words खतम हो गए तो क्या होगा unable to speak बोल नहीं पाना बोल ना सकना unable to speak तो इसका simple सा meaning है बिलकुल at a loss for words unable to speak next है at that's door अब दीखिए death के door पे यानि मोत के गरवाज्य पर आजाना मोत के दरवाज्य पर यानि मरने वाला हो ना किसी को about to die ऐसा वेक्ति जो लगवग मरने ही बाला है उसके लिए यूज करते है at that's door यानि मोत के दरवाज्य पर पहुँच चुका है वो at hand at hand mean मान लीजिए मेरा हाथ है तो मैं यहाँ पर ऐसे भी करती हो at hand सिर्फ इतनी से दूरी तो क्या होगा nearby कोई ज़्यादा दूर तो यहाँ नहीं होगा तो हाथ जितनी दूरी बिल्कुल ही नस्दीक होगा कोई तो उसको बोलते है nearby और close by बिल्कुल नस्दीक चाहिए तो time हो बिल्कुल नस्दीक चाहिए space हो space mean कोई स्थान कोई स्थान में किसी से बिल्कुल नस्दीक खड़ा हो या फिर time बिल्कुल नस्दीक आ रहा हो उसके लिए यूज करते है at hand next देखिए यह बहुत बार आचुका है exam में at sixes and sevens यानि कभी तो सोचना six है और कभी लगना seven है यानि क्या हुआ पूरे तरह से क्या हुआ एक ऐसी state जिसमें क्या होगा confusion होगा a state of confusion is called at sixes and sevens यानि कि छे है यह साथ है जब हम confuse हो जाते है हमने कितने बच्चे देखे थे कितने student देखे थे छे थे पता नहीं साथ थे तो वहाँ पर confusion ही तो है तो उसे के लिए direct use होता है at the wheel at the wheel क्या होता है जो wheel गाड़े का होता है तो क्या होता है जब हम wheel को पकड़ते है तो क्या होता है हम drive कर रहे होते है तो driving के लिए use होता है at the wheel या फिर someone is on the driving seat next देखे अब यहां से हमें tricks लगानी है direct है, कुछ नहीं करना है यहां पर तो देखे, सबसे पहले बताती हूँ मैं, आपको क्या क्या लगाना है एक तो completely लिखाएगा पहले से ही लिखे हुए जाते हैं हमारे या तो होगा completely totally यानि सब का meaning ही पूरी तरह से होगा very बहुत ज़्यादा और जो वहां पर word होगा तो same ही लगेगा, plus क्या लगाना होगा वहां पर हमें जो word पहले दिया है तो पहले वाला word जो first word है, पहले वाला word हमें यहां पर use करना है जो पूरी क्या है, हमारी एक trick है अब देखे, कैसे sentences में यह trick कामाएगी, तो ऐसे sentence होंगे जहां पर as, as का use होगा इसको बोलते हैं हम as, as phrases या फिर as, as, idioms as, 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 as ऐसा कुछ भी, कितने भी idioms बना सकते हुआ, आप direct उनका answer आपको मिल जाएगा तो देखे, as blind as a that, तो इसका मतलब क्या हुआ, यहां पर completely, पूरी तरह से completely blind, पहला word उठाना है हमें, इसका मतलब यह नहीं, यह तो as, as, दोनों क्या है similarity दिखा रहा है तो as, as क्या करता है, similarity दिखाता है, तो यह सभी तो similarity के लिए यह, तो first part कौन सा हुआ blind, तो क्या हुआ completely blind, या फिर totally blind या बैरी तो इसके साथ लगता ही नहीं है, तो यह पहले से ही लगे मिलेंगे हमें, तो दिखिए as brave as loin, तो क्या है यहां पर as brave, इतना बहदूर जितना की सेर, तो क्या हुआ यहां पर, हमने क्या लगाया berry, या फिर completely brave, तो यह direct बन गया, very brave as poor as church mouse इतना गरीब, या फिर इतना, क्या होगा बिचारा सब्यक्ति, जो कैसा है, church mouse जैसा होता है जो, यानि इसके comparison कर दिया church mouse के साथ, अब देखिए यहां पर, क्या होगा अब यह poor है, तो क्या लगा देंगे हम, very poor लगा देंगे, very poor next है, as gentle as a lab gentle क्या होता है kind होता है तो क्या होगा यहां पर very kind हो जाएगा आपको यह दिये ही मिलेंगे word gentle के लिए क्या क्या यूज होता है, kind होता है generous होता है, तो ऐसे word आपको मिल ही जाएगे, अब देखिए as rare, as hands, teeth तो क्या होगा यहां पर, very rare as ugly as seen very ugly इसका अंसर क्या जाएगा very ugly तो यह ऐसे ऐसे जब भी आपको edge-edge बाले मिलेंगे तो आपको यह words यूज करने हैं और first word लगा हुआ देखना है तो यह हुए आपके a-letter बाले जितने भी most important थे हर एक एक्जाम से मैंने यहाँ पर choose करकर write किये है तो अगर आपको lecture अच्छा लगा हो तो like, subscribe and share जरूर कीजिएगा Thank you